सो hello friends, मैं अंजलि शर्मा स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे इस चैनल पे। तो आज के वीडियो में मैं आपको बैक की डिज़ाइन, cutting, stitching दोनों शेयर करने जा रही हूँ। तो सबसे पहले हमें फैब्रिक को टू फोल्ड कर लेना है इस तरीके से। उसके बाद हमें जितनी भी लेंथ तैयार रखनी है उसमें एक इंच ऐड करके रखना है। तो मैंने यहाँ पे चौदह इंच रखा है। उसके बाद हम शोल्डर पे मार्क लगाएंगे फाइव इंच। स्केल की हेल्प से हमें ड्रॉ कर लेनी है लाइन। उसके बाद मैं आर्म्स होल के लिए मार्क लगाऊंगी फाइव पॉइंट टू पे। दोनों लाइंस को ज्वाइन करना है। अब हम यहाँ पे चेस्ट के लिए मार्क लगाएंगे तो जितना भी हमारा चेस्ट है उसमें चौथा भाग और दो इंच का ऐड। तो थर्टी टू के लिए मैंने यहाँ पे लिया है आठ इंच और उसमें दो इंच का मार्जिन। अब हम वेस्ट के लिए मार्क लगाएंगे तो यहाँ पे मैंने लिया है साढ़े छः इंच, उसके बाद दो इंच की प्लेट्स और डेढ़ इंच का मार्जिन। अब हमें यहाँ पे लाइंस को ज्वाइन कर देना है इस तरीके से। अब हाफ इंच का मार्क दे के स्केल की हेल्प से लाइन ड्रॉ कर लें। एक इंच की गोलाई के साथ पूरी शेप दे दे। अब हमें यहाँ पे इसको कट कर लेना है इस तरीके से। गोलाई को अच्छे से कट करना है हमें शेप देते हुए। अब हम यहाँ पे अपने मेन फैब्रिक पे भी इसको कट कर लेंगे। सबसे पहले हमें यहाँ पे अपने अस्तर को रख के पिन अप कर लेना है ताकि हमारा फैब्रिक डिस्टर्ब ना हो। अब हमें थोड़ा-थोड़ा मार्जिन रखते हुए इसे कट कर लेना है। मार्जिन रखना कंपलसरी है, नहीं तो फिर हम जब भी स्टिच करते हैं तो हमारा कपड़ा कम हो जाता है, तो इसलिए थोड़ा मार्जिन ज़रूर रखिए। अब हम यहाँ पे बैक नेक की डिज़ाइन ड्रॉ करेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे विड्थ लूँगी टू पॉइंट थ्री इंच और लेंथ लेनी है हमें साढ़े नौ इंच। उसके बाद हमें यहाँ पे तीन इंच का मार्किंग रखना है। स्केल की हेल्प से एक बॉक्स बना ले और हाफ इंच और कम करना है यहाँ से। अब दो इंच पे हम मार्किंग लगाएंगे। उसके बाद एक शेप देते हुए लाइंस को ज्वाइन कर देंगे। पिंस को हटा के अब हमें इसे अस्तर को कट कर लेना है शेप के अकॉर्डिंग। अब हम यहाँ पे मेन फैब्रिक पे रखेंगे इसको। हमें इसे सीधे हिस्से पे रखना है और अच्छे से पिन अप कर लें। ताकि जब भी हम स्टिच करेंगे तो हमारा कपड़ा नहीं सरकेगा। अब एक पेयर का मार्जिन रखते हुए हमें इसे पूरे नेक को स्टिच कर लेना है।
इस तरीके से। अब अंदर के कपड़े को हमें कट कर लेना है। अब हमें नेक पे छोटे छोटे कट्स लगाने हैं ताकि जब भी हम अपना नेक फोल्ड करें तो उसमें फिनिशिंग आए। अब सारी पिंस को हटा देना है और अस्तर वाले हिस्से को अंदर की ओर रखना है। इस तरीके से फिनिश करते हुए। अब हम यहाँ पे इसको एक में, एक पैर के मार्जिन पे स्टिच लगाएंगे। ये हमारा अस्तर अंदर फोल्ड हो चुका है बिल्कुल फिनिशिंग के साथ। अब एक पैर का मार्जिन रखते हुए हमें स्टिच करना है। इसको अच्छे से फिनिश करते हुए पूरा नेक को कंप्लीट करना है। अब हमें अंदर के अस्तर को भी पूरा स्टिच करना है इस तरीके से सारे कॉर्नर्स पे। एक्स्ट्रा फैब्रिक्स को कट कर लेना है। सारी साइड्स में एक्स्ट्रा फैब्रिक ना बचे, ध्यान रहे। इस तरीके से आर्म्स होल पे भी फिनिशिंग के साथ। अब हम यहाँ पे हमारा डिज़ाइन बनाएंगे। तो यहाँ पे हमें देखना है कि हमारे कितना इंच का बन रहा है। तो यहाँ पे चार इंच का मार्किंग आ रहा है। इस अकॉर्डिंग हमें एक फैब्रिक लेना है। आप कोई सा भी फैब्रिक ले सकते हैं। यहाँ पे मैं गोल्डन लूँगी, इसको कट कर लूँगी लेंथ के अकॉर्डिंग। अब यहाँ पे हमें इसको स्टिच करना है फोल्ड करते हुए इस तरीके से। ध्यान रहे फोल्डिंग अंदर की साइड आए, कॉर्नर पे सिलाई लगानी है फोल्ड करते हुए नीचे की ओर। अच्छे से फिनिश कर लेना है इसको। ध्यान रहे कपड़ा अंदर फोल्ड रहे। इस तरीके से ये हमारा डिज़ाइन आधा बन चुका है। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेना है। अब हम यहाँ पे लेस की हेल्प से इसको फिनिश करेंगे नेक को। आप कोई सी भी लेस का इस्तेमाल कर सकते हैं, मैं यहाँ पे गोल्डन यूज़ करूँगी।
लेस लगानी है इस तरीके से। एक बार और हम लगाएँगे इसी के पास में इस तरीके से। पूरा नेक फिनिश नहीं करना है, अभी यहाँ पे लगाना है और दूसरी साइड भी सेम यही प्रोसेस करनी है। एक बार फिर से हम लेस को कट कर लेंगे और इसे पूरे ब्लाउज़ में लगा देंगे इस तरीके से। डिज़ाइन को भी कवर करना है और एक्स्ट्रा लेस को कट कर ले दूसरी लेस लगाने से पहले। उसके बाद वापस सेम प्रोसेस करनी है। इस तरीके से ही इधर भी लगाना है मैच करते हुए। आप चाहे तो पहले मार्क करके भी कर सकते हैं। एक्स्ट्रा लेस को पहले ही कट कर ले। आप चाहे तो ऊपर की ओर भी लगा सकते हैं। अब फिनिशिंग पट्टी से हमें इसको फिनिश करना है नीचे से। आप चाहे तो जॉइन करके भी पट्टी को बढ़ा सकते हैं इस तरीके से। पट्टी को इक्वल करना ज़रूरी है। उसके पहले हमें यहाँ पे प्लीट्स देनी है। यहाँ पे मैं चार इंच पे मार्क लगाऊँगी नीचे की ओर और, और लेंथ भी हम यहाँ पे चार इंच रखेंगे। दोनों साइड पे मार्क कर लेना है और प्लीट्स दे देनी है हाफ हाफ इंच पे। ध्यान रहे दोनों साइड प्लीट्स इक्वल रहे। अब हमें इसे नीचे से भी फिनिश कर लेना है। पहले हम एक पेयर की सिलाई लगाएंगे। उसके बाद इसको फोल्ड करके कॉर्नर पे भी स्टिच लगाएंगे ताकि हमारा कपड़ा नीचे अंदर से फोल्ड अच्छे से हो सके। अब इसे अंदर की तरफ फोल्ड करके कॉर्नर पे सिलाई लगाना है।
ध्यान रहे कपड़ा बाहर ना आए। और इस तरीके से हमारा ये बैक की डिज़ाइन कंप्लीट हो चुकी है। एक्स्ट्रा फैब्रिक्स को कट कर लें। आप चाहे तो इसमें पर्ल्स या फिर बो का भी ऐड कर सकते हैं। और ये हमारी डिज़ाइन रेडी है। अगर आपको मेरी डिज़ाइन अच्छी लगे तो please like, subscribe and share. Thank.